Hello friends, welcome to UnseenEducation. और Himachal Geography क्विक रिवीजन का जो है लेक्चर नंबर फोर है और सेट नंबर फोर की हम आज बात करने वाले हैं। ये बेस्ट 500 MCQs of Himachal Geography की हम बात कर रहे हैं। इसमें क्वेश्चन जो बेस्ड हैं वो प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं, जितने भी एग्जाम हुए हैं, चाहे वो HPPSC के हों और साथ ही साथ एसएससी की बात करें अगर, तो जितने भी एग्ज़ाम हैं, एंट्रेंस एग्ज़ाम हैं, इस तरीके के जितने भी एग्ज़ाम हैं उनका मैक्सिमम मैक्सिमम हमने निचोड़ इसमें निकाला है। डिफ़िकल्ट क्वेश्चन भी हम लोग आने वाली सीरीज़ में करने वाले हैं। इससे पहले कि हम डिफ़िकल्टी की ओर बढ़ें तो लेवल जो है उस तरीके से रीच करेगा। अभी हम इस सेट में जो है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रिवर सिस्टम और पीक से करने वाले हैं, तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर किसी ने रिवर्स और पीक वाला ये वीडियो लेक्चर नहीं देखा है उसको जाकर गो थ्रू कीजिए, उसके बाद जो है आप मूव ऑन कीजिए। और आज के देखिए थर्टी क्वेश्चन है, इसमें अपना अटेम्प्ट दीजिए, बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश कीजिए ताकि आपकी तैयारियां किस लेवल पर चल रही है वो हमें पता लग सके। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि आने वाले दो तीन महीने आपके लिए क्रूशियल होने वाले हैं, क्योंकि आज जो है कैबिनेट की मीटिंग हुई है, शायद कल तक आप तक ये लेक्चर पहुंचेगा। कैबिनेट की मीटिंग में मैं स्पेशल वीडियो बनाने वाला था तो मुझे लगा कि इसी में इसको इंक्लूड करता हुआ चलता हूँ। कैबिनेट की मीटिंग में जो है पटवारी की वैकेंसीज आने वाली है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है 800 वैकेंसीज हैं। साथ ही साथ जेओए के लिए भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है, अराउंड 35 वैकेंसीज इसकी भी सैंक्शन हुई है। तो आप अपनी तैयारियाँ ना छोड़ें, उन्हें जो है बहुत अच्छे लेवल पर ले जाएँ। और साथ ही साथ कंपटीशन जो है इस टाइम पर बहुत पीक पर है। आपको पता है स्टेगनेशन आ गया था एक साल में, क्योंकि कोई भी वैकेंसी नहीं हुई है और बहुत सारे लोग जो हैं तैयारियों में जुटे हैं। तो अपनी तैयारियां ना छोड़ें, विद फुल एनर्जी इस लेक्चर को देखें और साथ ही साथ ज्योग्राफी कंप्लीट कीजिए। और मैं आपके लिए बता दूं, नेक्स्ट जो सीरीज़ हमारी चलने वाली है आर्ट एंड कल्चर की, राइट, आर्ट एंड कल्चर हम स्टार्ट करने वाले हैं। इसमें हम बहुत ब्रीफ में टेम्पल्स ऑफ हिमाचल प्रदेश की बात करने वाले हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। तो आज का ये लेक्चर बहुत ही प्यारा सा लेक्चर हम लोग लेके आए हैं, आप इंजॉय कीजिए इन लेक्चर्स को और कंप्लीट कीजिए अपनी तैयारियों को। आई एम साइनिंग इन। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन की आज बात करते हैं और सीरीज़ का ये नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन है। हम 500 क्वेश्चन की ये सीरीज़ लेकर चल रहे हैं। श्रीखंड पीक की अगर बात करें, altitude of 5182 metres is located in the district. क्या ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है, मंडी है, सिरमौर है या फिर कुल्लू डिस्ट्रिक्ट है? तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो D is the right option. Shrikhand जो है यहाँ पर यात्रा होती है जुलाई एंड अगस्त मंथ की बात करें तो यहाँ पर लोग श्रद्धालु जो है बहुत दूर दूर से घूमने आते हैं और इस यात्रा को करते हैं, इच्छाएं प्रकट करते हैं और अपनी इच्छाएं पूरी होने पर या किसी भी तरीके की मान्यताएं हैं तो लोग यहाँ पर जाते हैं। इसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा है, 5000 से ऊपर है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और देखिए अभी वन लाइनर हम लोग लेके चल रहे हैं, आने वाले टाइम में एलिमिनेशन मेथड से क्वेश्चन जो जैसे ही हमारे 200 क्वेश्चन हो जाते हैं उसके बाद में हम जो लेवल है अपना उसको टिपिकल करने वाले हैं आने वाले टाइम में। तो हमारे साथ जुड़े रहें और कमेंट करना ना भूलें, और साथ में जितना आप लोग हमारे साथ इंटेलेक्ट हो सकते हैं तो अपनी तैयारियों के साथ साथ में हमारे साथ में जुड़ने की कोशिश करें। 92 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। Chirchin Nala is a tributary of the river. क्या ये ब्यास की है, रावी, यमुना एंड चिनाब? इसमें बार बार कहने की ये ज़रूरत नहीं है क्योंकि रिवर सिस्टम जो है हमने बहुत ब्रीफ में पढ़ा हुआ है, तो आप वहाँ पर जाकर इनको चेकआउट कर सकते हैं। अगर किसी ने लेक्चर देखे हैं तो इनको अटैम्प्ट दे सकते हैं वो। The right option is option number B. B जो है इसका सही आंसर है। चिरचिन नाला जो है ये सहायक नदी है रावी रिवर की, right. Now moving forward 93 number question की बात करें, Tons, Tons is the tributary of, Tons की अगर बात करें, सुपिन और रूपिन दो रिवर्स हैं, इसके बारे में भी बहुत अच्छे से डिटेल में हमने लेक्चर में पढ़ा है। यमुना रिवर सिस्टम की जो अगर बात करें बहुत अच्छे से हमने वहाँ पर पढ़ा है। Tons is the tributary of क्या, यमुना है, सतलुज, गंगा और Beas. E is the right answer. और जाकर इसे देखें, लेक्चर एक बार आप देखेंगे तो इसकी ट्रिब्यूटरीज भी आप नहीं भूलेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी पता चलेगा कि इसकी ओरिजिनेशन कहाँ से है। तो मैंने ये पहले भी बताया, ये जो लेक्चर रहने वाला है ये लेक्चर रिवर सिस्टम पर रहने वाला है। और देखिए नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, Pabbar is the tributary of, सहायक में भी सहायक नदी है तो हमने इसकी भी बात की है। This is the tributary of क्या, ये यमुना है, सतलुज या फिर गंगा और Beas. This is the right answer. A is the right option for Pabbar is the tributary. ये सहायक नदी है यमुना की। और मैं इसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ख़त्म नहीं करना चाहता आप लोगों का, ताकि आप जो है बाइंड करें अपनी तैयारियां जो है 20 से 25 मिनट में आप रोज़ का अटैम्प्ट दें और उसमें आप चेक करें कि 30 में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। तो इसीलिए मैंने जो ये लेक्चर है ज़्यादा हैवी नहीं रखे हैं, थर्टी थर्टी क्वेश्चन का ये पैच बनाया है। तो आप इंजॉय कीजिए इन लेक्चर्स को, डेली देखें, रूटीन में देखें, हम आपके साथ में जुड़े हैं। कोई भी सजेशन होता है आप कमेंट करें, हम उनको चेकआउट ज़रूर करेंगे, राइट। नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें, Giri Ganga is the tributary of the river. Yamuna की है, सतलुज की है, गंगा की है या फिर ब्यास की है। गिरी गंगा जो है this is the tributary of Yamuna river. A is the right option. इसके बारे में भी हमने बहुत अच्छे से डिटेल में जो है लेक्चर में पढ़ा है। नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन की बात करें, the river Chenab enters in Kashmir valley at the place. Kishtwar है, डोडा है, सरथन है या फिर संसारी नाला है। देखिए अगर यहाँ पर इस जगह की बात करें तो यहाँ की बात हो रही है कि चंबा को छोड़कर कश्मीर वैली में कौन से रीजन से चिनाब रिवर एंटर कर जाती है। किश्तवाड़ की अगर बात करें, ये वाला एरिया पांगी को जोड़ता है, जे एंड के के साथ में, राइट। और पांगी रीजन जो है चंबा वाला रीजन है। डोडा की बात करें, this is basically in J and K. अगर आप नसीरी टनल की बात करें, नसीरी टनल की बात करें तो वहाँ से एक लिंक रोड जाता है, तो उसी रीजन में आपका डोडा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है जम्मू कश्मीर के। सार्थन की बात करें, ये भी बिल्कुल गलत आंसर है। The right answer for this question is Sansari Nala. यहाँ से जो चिनाब रिवर है कश्मीर वैली में एंटर कर जाती है हिमाचल प्रदेश से। तो इस, इस तरीके के क्वेश्चन जो है बहुत इजीली पूछ लिए जाते हैं, कई बार कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन होते हैं, तो इस चीज़ पर फोकस करें। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की उतना ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आप लोगों के लिए। मैं नाइन्टी सेवन्थ क्वेश्चन की बात करें, which of the following is not a tributary of the river Ravi? Budhil, Chakki, Seol, Tundha, Beljidi. देखिए इसमें रावी की ट्रिब्यूटरी कौन सी नहीं है, हमने बहुत ब्रीफ में पढ़ा था ये भी। Chakki is not the tributary of Ravi river. अगर चक्की की बात करें, this is the tributary of Beas river. हमने ये भी बताया था चक्की मर्ज हो जाती है पठानकोट में जाकर, और इसके साथ में एक और ट्रिब्यूटरी थी ब्यास की, देहारखड़। तो दोनों की दोनों जो है पठानकोट वाल नामक स्थान पर आकर मर्ज हो जाती है रिवर ब्यास में। So this is not the, uh, tributary of Ravi river. तो ये चीज़ ज़रूर मेंशन यहाँ पर जो नोट होता है इसको ज़रूर चेकआउट कीजिए, इसको अंडरलाइन कीजिए जब भी अटैम्प्ट देते हैं, तो ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न क्रिएट ना हो। नाइन्टी एट्थ क्वेश्चन की अगर हम बात करें, by what name glaciers are known in the local language. इसमें भी हमने जब ग्लेशियर वाला जो लेक्चर पढ़ा था तो उसमें बहुत ब्रीफ में बताया था कि ग्लेशियर को हमारी लोकल लैंग्वेज में किस नाम से जाना जाता है। ब्योल है, शिगरी है, घराट है, सगिमना है। तो इसे जो है शिगड़ी के नाम से जाना जाता है। B is the right answer. Okay, इसके बाद नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन की बात करें, the total distance covered by the Chenab in Himachal Pradesh before entering into Kashmir valley. तो डिस्टेंस की बात करें, कैचमेंट एरिया की बात करें अगर चिनाब रिवर का हिमाचल प्रदेश में, this is, uh, 150 kilometre है या फिर 220 या 122 या 297। अगर राइट ऑप्शन की बात करें, option number C is the right answer. 122 kilometre का कैचमेंट एरिया बनाता है चिनाब रिवर इन हिमाचल प्रदेश। और दूसरी चीज़ हम बात करें वॉल्यूम वाइज जो है सबसे लार्जेस्ट रिवर जो है हिमाचल की वो कौन सी है, चिनाब रिवर है। अगर लेंथ वाइज बात करें तो कौन सी है, सतलुज रिवर। और आप कमेंट करके बताएँ सतलुज रिवर का कैचमेंट एरिया हिमाचल प्रदेश में कितने किलोमीटर का है, आप कमेंट कर सकते हैं। अ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, what is the position of Himachal Pradesh among states at the national level in term of area. Descending order की बात करें, क्या फोर्थ रैंक पर है, फोर्टीन्थ, अ, रैंक पर है या नाइन्थ है या फिफ्थ है। Option number D is the right answer, right. तो 101 नंबर क्वेश्चन की बात करें, what was the Sanskritik Name given to river Ravi around 1000 BC. तो रावी का सांस्कृतिक नेम या संस्कृत में इसे किस नाम से जाना जाता था? क्या इरावती नाम से, ऋषभ या फिर ऋतांबरा है, मृगेच्छनी है, किस नाम से जाना जाता था? Right answer is option number A, Iravati के नाम से रावी को जाना जाता था। बहुत सारे एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके बाद बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the total length of the river Ravi in Himachal Pradesh? 269 kilometre, 193, 158 और 214 kilometre. Option number C is the right answer. और साथ ही साथ आप अटैम्प्ट भी देते जाएं और देखें कि आपकी तैयारियां किस लेवल पर है। 103 नंबर क्वेश्चन की बात करें, the river Ravi is formed by two glacier fed stream named, और हमने इसके बारे में बहुत ब्रीफ में पढ़ा है, क्या वो चैल और तेंतगिरी है और या फिर मुंजू एंड चाइल है, तंतगिरी एंड सोलांग है या भादल एंड तंतगिरी है। Option number D is the right option. Bhadal और तंतगिरी जो है मर्ज करके एक जो है फेड करते हैं किस रिवर को? रावी रिवर को। ये दोनों ग्लेशियर हैं और ये कहाँ पर है? अगर हम लोकेशन की बात करें तो कांगड़ा में है। कांगड़ा में भी जो है धौलाधार रेंज में, और हमने बहुत ब्रीफ में पढ़ा है धौलाधार रेंज के बारे में, राइट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 104 question, what was the Sanskritik name of river Beas? Sanskrit में ब्यास को किस नाम से जाना जाता है? इरावती हमने अभी बात की थी, रावी रिवर को जाना जाता है। ब्यास विपाशा है या फिर बृहदिनी है, वितस्ता है। तो B is the right option, Beas river को विपाशा के नाम से जाना जाता था। Now moving forward 105 number question की बात करें, which among the following rivers is fed by glacier Bara Bhangal? तो कौन सी रिवर है? अभी हमने पीछे ही जो है एमसीक्यू में बात की, देखिए किसी भी तरीके से क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। Option number A Sutlej, Ravi, Chenab और यमुना रिवर। तो इसमें option number B is the right answer. Now moving forward 106 number question की बात करें, how much distance does the river Beas cover through Himachal Pradesh before merging with river Sutlej? क्या ये 256 किलोमीटर के लिए कैचमेंट एरिया बनाती है हिमाचल प्रदेश में? B option is 193, C option is 329 and D option is 230 kilometers. The right option is option number A. 256 kilometre का कैचमेंट एरिया जो है रिवर ब्यास बनाती है हिमाचल प्रदेश में। और दूसरी चीज़ अगर बात करें, ब्यास रिवर आगे जाकर मर्ज हो जाती है सतलुज के साथ में, इसके बारे में भी हमने बात की थी। तो उस रीजन को बोलते हैं हरी का पतन। तो ये जो जगह है वो है पंजाब में, तो इसको भी याद रखें आप लोग, अपने नोट्स में इंक्लूड करते चलें। 107 नंबर क्वेश्चन की बात अगर करें, the river Beas enter Mandi district, मंडी डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें, ब्यास कहाँ से एंटर होती है, इसके बारे में भी हमने बहुत ब्रीफ में पढ़ा है, शायद ये क्वेश्चन पहले भी हो चुका है। दो यहाँ पर जगहें आती है, बजौरा आता है और दूसरी जो जगह है वो है लारजी। तो इसका जो सही आंसर है वो है बजौरा। बजौरा से ही एंटर करती है मंडी में। लारजी भी एक बॉर्डर लाइन है, बट बजौरा में सबसे पहले एंटर कर जाती है। बजौरा की जो बाउंड्री लगती है वो मंडी में एंटर कर जाती है ब्यास रिवर। तो संधोल इसका बिल्कुल आंसर नहीं है। Bajaura and Longni Jogindernagar. B is the right option for one zero seventh question. Next, now moving forward, name the place where the river Beas leaves district Kangra. तो इस तरीके के कहाँ से एंटर करती है और कहाँ से लीव करती है, इस तरीके के बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर हर एक क्वेश्चन हल अलग अलग तरीके से यहाँ पुट किया है। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में ब्यास रिवर जो है कैसे आउट होती है और किस प्लेस से आउट हो जाती है, नालती है या फिर नदौन है, मिरथल है, जोगीपांगा है। तो C is the right option. Mirthal से रिवर ब्यास कांगड़ा को सेपरेट कर देती है, लीव कर देती है। इसके बाद बात करें वन जीरो नाइन क्वेश्चन की बात करें, which among the following is the largest glacier, 25 kilometre मैंने इसमें फैक्ट डाला है और ये ब्लोकरा सही लिया है, लोकेटेड इन हिमाचल प्रदेश, और बहुत सारे लोग इस चीज़ को जानते भी होंगे। बड़ा भंगाल है, दुधौन है या फिर रोहतांग या बड़ा शिगड़ी। शिगड़ी हमने बात भी की, इसे जो है लोकल लैंग्वेज में ग्लेशियर को शिगड़ी के नाम से जाना जाता है। D is the right option. 25 kilometre का ये बहुत बड़ा ग्लेशियर है और ये कहाँ है, लाहौल एंड स्पीति वाले रीजन में है, तो इसको आप नोट्स में डालते चलें। और 110 नंबर क्वेश्चन की बात करें, which of the following rivers is fed by the glacier Bara Shigri. अब इसके बाद हमने अभी बात की कि ये 25 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है और ये लाहौल स्पीति में है। क्या ये सतलुज को फेड करता है या रावी, चिनाब या झेलम? तो इसका जो सही आंसर है option number C, Chenab river को फेड करता है बड़ा शिगरी ग्लेशियर। 111 नंबर क्वेश्चन की बात करें, the Dudhon and Parvati glaciers are located in the district. तो रिवर सिस्टम के बाद में ही हमने ग्लेशियर्स के बारे में बात की थी, वाटर स्प्रिंग्स की बात की थी, तो ये जाकर आप लेक्चर देख सकते हैं और जिन्हें आता है तो ये ऑप्शन का आंसर दे सकते हैं। क्या ये कांगड़ा है, कुल्लू है, चंबा है या फिर सिरमौर है? The right answer for one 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 is B option. Kullu में दुधौन और पार्वती दोनों के दोनों ग्लेशियर है और ये फेड करता है पार्वती रिवर को, राइट। तो इस चीज़ को आप नोट करते चलें। 112 नंबर क्वेश्चन की बात करें, the water of river Beas have been diverted through the tunnel into Sutlej. बहुत बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। अराउंड 38 किलोमीटर का ये एरिया बनाता है। रिवर ब्यास से आ, किस रीजन में जो है मर्ज किया जाता है, सतलुज में इसका पानी मर्ज किया जाता है? क्या ये जोगिंदर नगर वाला एरिया है, पंडोह है या फिर बलद्वारा है या खुलदा है? तो इसका जो राइट आंसर है option number B, Pandoh dam जो वहाँ पर बना है ये कहाँ है, मंडी डिस्ट्रिक्ट में। तो वहाँ से रिवर में, सतलुज रिवर में ब्यास का जो पानी है वो डाइवर्ट किया गया है।
राइट। 113 नंबर क्वेश्चन की बात करें, in later Sanskrit period Sutlej was known as, क्या मरुस्थल थल या फिर यक्षानी और शतुद्रु शीतधारा, और इस तरीके के ऑप्शन है देखिए। और इसमें अगर ऑप्शन सही ऑप्शन की बात करें, option number C is the right answer. Sanskrit में जो है सतलुज को शतुद्रु के नाम से भी जाना जाता था। वन वन फोर नंबर क्वेश्चन की बात करें, तमसार पीक 5080 मीटर्स जिसकी हाइट है is located in the district, या ये कुल्लू में है, चंबा है, किन्नौर है या फिर लाहौल स्पीति है। तो तमसार जो पास है, this is Thamsar पास, और ये जो पास है ये option number B Chamba district में जो है लोकेटेड है तमसार पास। नाउ 115 नंबर क्वेश्चन की बात करें, which among the following peaks is not in Kullu district, क्या साच पास है, पतालसू है, चोलांग है या पिन पार्वती। और देखिए इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं, साथ में फैक्ट भी दिए हैं। देखिए इसमें मैंने फैक्ट खुद से इंक्लूड किए हैं ताकि आपको हाइट का पता लगे कि कौन कितनी हाइट पर है, लोकेट है। तो इसमें से कौन सी पीक है जो कुल्लू में नहीं है? साच बिल्कुल, और दूसरा साचा जो है ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है, चोलांग है और पिन पार्वती है। चोलांग बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। अगर हम पतालसू की बात करें, this is not in Kullu district, this is in Chamba district. Very very important, इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, बहुत बार पूछे गए हैं और मैंने पहले भी बताया है, नोट को जो है आप अंडरलाइन करते कर चलें और आराम से अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। Next moving forward, Deo Tibba located in Kullu district. तो ये दो तरीके से क्वेश्चन बन जाता है। देव टिब्बा कहाँ पर है? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। और देव टिब्बा के बारे में इसलिए भी पढ़ना ज़रूरी हो जाता है, अगर हम पीर पंजाल की बात करें और ग्रेटर हिमालयन जो रेंज आती है, दोनों अगर मर्ज होती है तो वो देव टिब्बा में आकर, कुल्लू में आकर ही मर्ज हो जाती है, और उससे आगे जो अगर रेंज चलती है तो ये ग्रेटर हिमालय की ही रेंज है। हमने ग्रेटर हिमालय लेक्चर नंबर थ्री में बहुत बहुत ज़्यादा ब्रीफ में पढ़ा है। तो देव टिब्बा की अगर बात करें, इसकी हाइट कितनी है? क्या ये छप्पन पचास है या पचास साठ या छः हज़ार एक और छः हज़ार पचास? तो बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। C is the right option, six zero zero one जो इसकी हाइट है देवटिब्बा की, राइट। इसके बाद वन वन सेवन की बात करें, the Pin Parvati peak Kullu has an altitude of. Pin Parvati peak की अगर बात करें, क्या ये अड़तालीस सौ है, अठतीस सौ पचास है, नाइन फाइव सेवन ज़ीरो है, थ्री टू सेवन ज़ीरो मीटर है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखिए इसके साथ में अगर हम एक और फैक्ट की बात करें, अठतीस पचास की अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये हाइट अगर इसके साथ में थोड़ा सा एक स्टेप आगे बढ़ें, थर्टी नाइन 78, इसका अगर हम डबल करते हैं तो 78 आता है। यही हाइट है रोहतांग पास की। तो इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछ लिया भी जाता है। तो right option for 117 is A option, 4800 जो है पिन पार्वती पीक जो कुल्लू में लोकेटेड है उसकी हाइट है। नाउ 118 नंबर क्वेश्चन की बात करें, Kailash peak is located at the altitude of 5660 metres in district. देखिए इस तरीके के क्वेश्चन कंफ्यूज करते हैं, इसलिए मैंने दो ये क्वेश्चन इस तरीके के डाले हैं। कैलाश पीक की अगर बात करें, क्या ये चंबा में है, किन्नौर में है, लाहौल स्पीति या कुल्लू है? तो कन्फ्यूज़न जो क्रिएट होता है वो चंबा और किन्नौर के बीच में होता है। अगर हम कैलाश पीक की बात करते हैं, this is in Chamba district, A is the right option, right. और देखिए सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, the peak Indrasen located in the Kullu has an altitude of. Indrasen जो है, इंद्रसेन है या इंद्रासन है, ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है, ये तो यहाँ से पता लग रहा है आपको। और इसका एल्टीट्यूड कितना है, क्या ये 6050 है या 6050, देखिए मीटर्स है, एक जगह फीट है, अ, 6220 मीटर्स है या फिर 6597 मीटर है। The right option for 119 is C, 6220 metre की हाइट पर है। लास्ट क्वेश्चन, अ, जो है 120 नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें, डीवी वोकरी पिरामिड, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, चौंसठ मी-, 6400 मीटर की हाइट है। This is in Kullu या किन्नौर या फिर शिमला या फिर Lahaul Spiti. The right answer is option number A, Kullu में जो है डीवी वोकरी पिरामिड है। बहुत बहुत बार ये इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और हम, अ, पहले भी बताया कि देखिए अगर हम कैलाश माउंटेन की बात करें, कैलाश एक कैलाश पीक है, राइट, और दूसरी अगर बात करें किन्नर कैलाश, तो दोनों में बहुत माइन्यूट सा फ़र्क है, तो कंफ्यूज ना हो। अ, कैलाश पीक का हमने क्वेश्चन किया, तो कैलाश पीक की अगर बात करें, this is in Chamba district, और इनको अपने फैक्ट्स के साथ इंक्लूड करें, नोट्स में डालते चलें। किन्नर कैलाश की अगर बात करें, this is in Kinnaur district, very very important, तो इसमें कंफ्यूज ना हो। कुछ एक ऐसी पीक्स हैं जो सेम सेम से लगती है, कई बार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, तो आप कमेंट करके बताएँ। चोलांग पीक, देखिए नाम और प्रोनाउंसिएशन इसका ऐसा लगता है कि ये या तो किन्नौर में होगी या फिर लाहौल एंड स्पीति में होगी। आप कमेंट करके बताएँ चोलांग पीक कहाँ पर लोकेट है हिमाचल प्रदेश में। तो this is the set of थर्टी क्वेश्चन फोर्थ सेट था। आपको ये सेट कैसा लगा और आपके कितने इसमें सही आंसर हुए आप कमेंट करके बता सकते हैं। This is all about today, thanks for watching. और इसके बाद मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हमारा जो है आर्ट एंड कल्चर का लेक्चर आने वाला है और ये जो लेक्चर्स रहने वाले हैं सीरीज़ है पूरी, इसमें बहुत बहुत ज़्यादा ब्रीफ में मैंने बताया है। कोई अगर एच ए एस की तैयारी कर रहा है, है लाइट की तैयारी कर रहा है, या फिर पटवारी आने वाला एग्ज़ाम है, या एच पी पुलिस है, जो सीरीज़ चलेगी एग्ज़ाम के टाइम में वो हम अलग से लेकर आएंगे। तो ब्रीफ में अगर कोई इन लेक्चर्स को देखना चाहता है आप आराम से इन लेक्चर को एंजॉय कर सकते हैं। Thanks for watching. आपको ये लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट करें, subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। This is all about today. Thank you, I am signing off.